दोस्तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे दो सवालों के जवाब जो की चैप्टर नमबर वन से है महाराष्टर स्टेट बोर्ड टेन स्टेंडर्ड के जोग्रोफी सब्जेक्ट से दोस्तो चैप्टर वन जो है जोग्रोफी सब्जेक्ट में 10 स्टेंडर्ड में वो है फिल्ड विजिट इसमें से कोच्चन नमबर 4 और 5 जो के हमारे सामने है इसके जवाब हम जानेंगे दोस्तो आगे बढ़ने से पहले हमारी रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लाइक जरूर कीजे और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिये दोस्तो ताकि ऐसे ही मोटोपूर्ण वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को फिल्ड विजिट इस चैप्टर से कोच्चन नमबर 4 जो हमारे सामने वो है इस सवाल का मतलब यहा है कि आप कौनसी कौनसी चीजे साथ में लेके जाएंगे जब आप फिल्ड विजिट के लिए जाएंगे दोस्तो इस सवाल का जवाब आपने कुछ इस तरह से लिखना चीए एंसर दो फॉलोईंग आर दे अटम्स दाट आई विल टेक फॉर्ड विजिट निमन लिखित चीजों को फिल्ड विजिट के लिए मैं अपने साथ लेके जाऊंगा पहली चीज है नोटबुक एंड पेंड दूसरी है कैमेरा तिसरी है फरस्टेड और फरस्टेड बॉक्स चौथी चीज है वो है कमपास का मतलब होता है दिशाशुचक एंत्रग जो अपनी सुई की नोक दोरा हमें उत्तर दिशाव प्रदरशित करता है इनके अलावा जो चीजे हम अपने साथ लेके जाएंगे वो है बैग इसके बाद स्टील वॉटल्स फिर सेवन नंबर पे जो है वो है बाइनेकुलर्स और फिर मैप दोस्तो बाइनेकुलर इस यंत्र के सारे हम दूर की वस्तु को देख सकते है इसके अलावा मैप जो की पता है उसे नक्षा कहते है हिंदी में दोस्तो यही आठ मौतो पूर्ण चीजे हमें अपनी फिल्ड विजिट के लिए लेके जानी चाहिए दोस्तो इसके बाद जो पाचवा सवाल है हमारे सामने फिल्ड विजिट इस चैप्टर से वो है आउटलाइन दे इंपोर्डन्स ओफ फिल्ड विजिट दोस्तो इस सवाल का मतलब है कि फिल्ड विजिट का क्या मतों है उसे लिखिए या उसे रेखांकित कीजिए तो दोस्तो चलिए देखते हैं इस सवाल का जवाब एंसर में पहले लाइन जो है वो है हम फिल्ड विजिट के लिए नल दुर्ग इस चोटे से गाउ से अलिबाग के लिए गए फिल्ड विजिट is very helpful for supplementing the theoretical knowledge we read in our books इस लाइन का यह मतलब है कि हमारी किताबों में हम जो भी कुछ फिल्ड विजिट के बारे में पढ़ते हैं उसे समझने के लिए फिल्ड विजिट एक बहतरीन जरिया है यही चीज़े हमें समझने के लिए फिल्ड विजिट बहुत महतोपूर्ण होती है इसके बाद अगला जो पॉइंट है वो है इसका मतलब यह है कि फिल्ड विजिट हमें मदद करती है समझने के लिए कि वास्तविक चीज़े कैसी है और किस तरह मेल खाती है प्रायोगिक जगह से और उसका क्या मोतु है इसके बाद जो लास्ट पॉइंट है वो है इस लाइन का मतलब है कि फिल्ड विजिट जो है चातरों में उच्छा और इच्छे शक्ति निर्मान करती है कि छातर अपनी आजू बाजू की जो जगह है उन्हें समझे और उनके बारे में जानकारी रखे दोस्तों तो यही था हमारे पाच्वे सवाल का जवाब आज के इस वीडियो में बस इतना ही ऐसे ही इंट्रेस्टिंग और इंपोर्टन्ट वीडियो के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजे दोस्तों और हमारे इस वीडियो को लाइक करना न भूले हो सके तो इस वीडियो को जादा से जादा शेयर कीजे तो दोस्तों चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ